जय महाकाली मित्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने S M bhakti gyaan channel में। मित्रों, मानव के अंतरंग के मालिक यदि कोई ग्रह हैं तो वह मात्र केवल शनिदेव हैं। शनिदेव ही हर व्यक्ति के पाप पुण्य का हिसाब करते हैं। इनकी कृपा दृष्टि पाने के लिए तथा इनकी अकृपा दृष्टि से बचने के लिए लोग अनेकों प्रकार से इनका पूजन और अर्चन करते हैं। इस कलयुग में शनि ग्रह की पीड़ा से त्रस्त व्यक्ति सदैव यही सोचता है कि वह ऐसा क्या उपाय करे जिससे शनि ग्रह की पीड़ा कम हो सके। शनिदेव के प्रकोप के कारण ही सत्यवादी राजा हरिश्चंद्र को भी डोम के घर बिकना पड़ा तथा राजा नल पर जब इनका प्रभाव पड़ा तो तली हुई मछली भी पानी में गिरकर तैरने लगी। पांडवों पर जब इनकी सुदशा आई तो इन्हीं की कृपा से उनको पुनः अपना खोया हुआ राज्य प्राप्त हुआ। मित्रों, जब महाराजा विक्रमादित्य पर शनि की अनिष्ट ग्रह दशा चली तो नौ लखा हार की चोरी भी राजा के माथे कलंक के रूप में विद्यमान हो गई, जिसके परिणाम स्वरूप विक्रमादित्य जैसे राजा के भी दोनों हाथ पैर कटवाकर उन्हें चौपाया बना दिया गया। परंतु जब इन्हीं शनिदेव की कृपा विक्रमादित्य पर हुई तो उन्हें अपने शरीर के कटे हुए हाथ पैर पुनः प्राप्त हुए एवं माथे पर लगा हुआ कलंक भी समाप्त हो गया तथा राजा को सुंदर पत्नियों तथा धन संपत्ति के साथ ही साथ अपना राज्य भी पुनः प्राप्त हुआ। इन सभी प्रमाणों से यह सिद्ध होता है कि सतयुग, त्रेता, द्वापर तथा आज के इस कलयुग में भी शनि अपना पूर्ण प्रभाव उसी प्रकार बनाए हुए हैं। शनि के क्रोध का शिकार केवल वही लोग बनते हैं जो गलत कर्मों को करते हैं, जो गलत का साथ देते हैं और मांस मदिरा का पान करते हैं, हिंसा फैलाते हैं और सदा दूसरों का बुरा चाहते हैं। मित्रों, इस प्रकार के लोगों पर सदैव शनिदेव की कुदृष्टि बनी रहती है। वहीं जो लोग अच्छे कर्म करते हैं, दूसरों की मदद करते हैं, धर्म कर्म के कार्य करते हैं और दूसरों का भला चाहते हैं, इस प्रकार के लोग सदैव शनि की कृपा दृष्टि प्राप्त करते हैं। शनिदेव पाप पुण्य का फल देने वाले देवता हैं। अच्छे लोगों का सदैव शनिदेव भला करते हैं और बुरे लोगों को ये दंड देते हैं। मित्रों, अगर आपको आज की ये शनिदेव से संबंधित जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।